नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ रंजन सिंह। बता दें आपको कि bihar में बंगले को लेकर हमेशा सियासत होती रही है। bihar में जब मंत्री रहते हुए बंगला मिलता है, उसके बाद बंगले खाली कराने को लेकर कई तरह के सवाल खड़े होते हैं। कई बार bihar के डिप्टी सीएम रह रहे थे पहले, जब Tejashwi Yadav थे तो उनको आवास खाली करवाने के लिए सुशील कुमार मोदी ने जद्दोजहद की थी। अब देखिए कि एक बार फिर से bihar के डिप्टी सीएम हैं Tejashwi Yadav, लेकिन खबर ये नहीं है कि Tejashwi Yadav डिप्टी सीएम, बात ये है कि दरअसल महागठबंधन की सरकार अभी चल रही है, लेकिन इससे पहले एनडीए की सरकार थी। एनडीए के सरकार में shahnawaz hussain जो कि एमएलसी बने और उसके बाद मंत्री, उद्योग विभाग के मंत्री थे। उद्योग विभाग के मंत्री रहते उनको ये जो आप देख रहे हैं बंगला, इस बंगले को आवंटित किया गया था सैयद shahnawaz hussain को, और ये 12 स्टैंड रोड ये है और यहाँ पर shahnawaz hussain अभी भी रह रहे हैं। खबर ये नहीं है कि shahnawaz hussain अभी भी यहाँ रह रहे हैं। दरअसल मिली जानकारी के अनुसार बात यह है कि shahnawaz hussain अभी नहीं बल्कि अपने एमएलसी के कार्यकाल समाप्त होने तक इसी बंगले में बने रहेंगे। दरअसल जब वो मंत्री बने थे तो वो पहले दिल्ली में रहते थे, उसके बाद उन्हें patna आए, एमएलसी बने, मंत्री बने और उसके बाद उन्हें रहने के लिए ये बंगला आवंटित किया गया। सभी मंत्रियों को दिया जाता है और तमाम जितने भी मंत्री थे उन सभी लोगों ने अपने बंगले को खाली कर दिया। तमाम जितने भी मंत्री थे उन सभी लोगों ने अपना बंगला खाली किया, लेकिन सैयद shahnawaz hussain जो कि अभी एमएलसी हैं वर्तमान में, लेकिन एमएलसी का क्वार्टर अलग होता है। जितने भी एमएलसी हैं उनके लिए एक क्वार्टर है जो कि आर ब्लॉक के पास है, लेकिन सैयद shahnawaz hussain ने जो है इस बात को लेकर सरकार से आग्रह किया और उसके बाद उस आग्रह को सरकार ने स्वीकार कर लिया है। भवन निर्माण विभाग की तरफ से यह आदेश दे दिया गया है कि सैयद shahnawaz hussain जो एमएलसी हैं और भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता भी हैं, वो फिलहाल इसी आवास में बने रहेंगे। महागठबंधन की सरकार है, लेकिन मंत्री का ये आवास जो है वो shahnawaz hussain के पास ही रहेगा। कई ऐसे मंत्री हैं और कई ऐसे जो विधायक हैं उनको अभी भी आवास आवंटित नहीं किया गया है। अभी भी जो आवास की कमी है bihar में, और वो जो कहा जाए कि 2024 में पूरा होगा, लेकिन बजाय जो अगर मंत्री की अगर हम बात करें तो मंत्री रहते हुए ये बंगला मिला था, लेकिन मंत्री नहीं रहने के बावजूद भी shahnawaz hussain के पास ये बंगला रहेगा। भवन निर्माण विभाग ने ये कह दिया है। बड़े फाउंडेशन के साथ नमस्कार।